गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कनेर के फूलों से laddu Gopal जी के लिए हार। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरे पीछे कनेर का पेड़ लगा हुआ है, इसमें बहुत सारे कनेर के फूल खिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हार कैसे बनाएंगे इसके लिए वीडियो को पूरा वॉच ज़रूर कीजिए। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, हार बनाने के लिए सबसे पहले हम कनेर के फूल तोड़ लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बांस का लंबा डंडा लेकर आई हूँ मैं फूल तोड़ने के लिए। ये देखिए काफ़ी लंबा है और क्योंकि कनेर के फूल जो हैं बहुत ऊपर लगे हुए हैं तो डाल नीची करके हम कनेर के फूल तोड़ेंगे। और फ्रेंड्स, कनेर के फूल तोड़वाने के लिए मैं मेरे भतीजे को साथ में लेकर आई हूँ।
हाय। बोल
तो हम ये सारे फूल तोड़ लेंगे। और ये देखिए डंडे से हमने डाल को नीचे कर लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कनेर के हमने यहाँ पर इतने सारे फूल तोड़ लिए हैं। अब चलते हैं हार बनाने के लिए। फ्रेंड्स, इस हार में हम तीन गुलाब के फूल भी लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं तीन से चार गुलाब के फूल तोड़ लेती हूँ। एक इसलिए तोड़ रही हूँ ज़्यादा क्योंकि कहीं एक फूल ख़राब हो जाए तो मैं चौथे फूल को काम में ले लूँ। और ये देखिए यहाँ पर मैंने फूलों को धो लिया है क्योंकि इन फूलों में मुझे कुछ छोटे-छोटे कीड़े नज़र आ रहे थे तो इसलिए मैंने इनको धो लिया है। आप चाहें तो बिना धोए भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, कनेर के फूलों का हार बनाने के लिए हम पहले कनेर के फूलों की पंखुड़ियाँ कट कर लेंगे। आप चाहें तो पूरे फूल का हार भी बना सकते हैं, लेकिन अभी मैं पंखुड़ियों का हार बनाकर बता रही हूँ आपको। तो फ्रेंड्स, हम सारे फूलों की पंखुड़ियाँ कट कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ पर मैंने एक थाली ली है और कैंची ली है कट करने के लिए और सुई में धागा डाल लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हम इस प्रकार से फूल की पंखुड़ियाँ कट कर लेंगे। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमें कट करनी है कनेर के फूलों की पंखुड़ियाँ। तो इसी प्रकार से हम सारे फूलों की पंखुड़ियाँ कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारे फूल हमने कट कर लिए हैं। ये देखिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सुई में धागा हमने पहले से ही डाल रखा है और हमें हार बनाने के लिए सबसे पहले पंखुड़ी लेना है और उसको इस प्रकार से फोल्ड कर देना है। ये देखिए, ऐसे करके हम फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, और इस प्रकार से धागे में पिरो देंगे। ये देखिए, अभी आपको थोड़ा कम समझ में आएगा, अभी हम थोड़ी पंखुड़ियाँ और पिरो देते हैं तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने कुछ पंखुड़ियाँ और पिरो दी हैं और पंखुड़ियाँ हमें इतनी पास पास में ही पिरोना है, दूर दूर नहीं पिरोना है। तो ये देखिए, इस प्रकार से मोड़ करके हमें पंखुड़ियों को सुई और धागे में पिरोते जाना है और बिल्कुल पास पास में पिरोना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इतनी लंबी लाइन पंखुड़ियों की कर ली है और अब हम लगाएंगे एक गुलाब का फूल। ये देखिए, यहाँ पर हम जो पीछे की डंडी होती है वहाँ से इस फूल को पिरोएंगे इस प्रकार से। ये देखिए, ये देखिए, और वापस से हम इसी प्रकार से कनेर के फूलों की पंखुड़ियाँ लगाते जाएंगे। ये देखिए, इस प्रकार से, और हम इसी प्रकार से एक लाइन फिर से बना लेंगे इतनी ही बड़ी। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने इतनी बड़ी लाइन बना ली है और एक गुलाब का फूल लगा दिया है। अब हम यहाँ पर दूसरा गुलाब का फूल लगाएंगे और ये देखिए, इसको भी हम यहीं से पिरोएंगे। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो गुलाब के फूल लगा दिए हैं और हम वापस से कनेर के फूलों की पंखुड़ियाँ पिरोते जाएंगे। हमें उतनी बड़ी लाइन करना है जितनी बड़ी हमने ये वाली लाइन की है। ये देखिए, तो इसी प्रकार से हम कनेर के पंखुड़ियों को मोड़ मोड़ कर लगाते जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसके बराबर लाइन कर ली है ये, और अब हम तीसरा गुलाब का फूल लगा देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हम इस प्रकार से गुलाब का फूल लगा देंगे।
चिपका कर लगाना है इसको बिल्कुल पास में। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं दोनों गुलाब के फूल बराबरी पर हो गए हैं और वापस से हम कनेर की पंखुड़ियों को लगाते जाएंगे। ये देखिए इस प्रकार से।
और फ्रेंड्स, हमें इतनी पंखुड़ियाँ लगानी है कि लाइन इस लाइन के बराबर हो जाए। तो ये देखिए सारी पंखुड़ियाँ हमने लगा दी हैं और थाली में मात्र एक गुलाब का फूल बचा है। और ये जो धागे में सुई है इसको हम निकाल देंगे।
और फ्रेंड्स, अगर धागा बड़ा हो तो आप इस धागे को काट भी सकते हैं। और ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर कनेर के फूलों का हार बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से हार बना करके आप जन्माष्टमी का अवसर हो तब कान्हा जी को पहना सकते हैं, या फिर कभी भी आपके घर में पूजन पाठ हो या फिर जब भी आपकी इच्छा करे आप इस प्रकार से कनेर के फूलों का हार बना करके कान्हा जी को पहना सकते हैं। और ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा हार लग रहा है। और इस हार को बनाने में बिल्कुल भी झंझट नहीं है, बहुत ही आसान तरीका है इस हार को बनाने का। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरीके से हार बनाकर ज़रूर देखिए, बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, आपका स्नेह इसी प्रकार से बनाए रखिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।